वेलकम टो योनिक क्लासिज अब डीबीजी हमारे पास भेरियेशन और पैरामिटर्स पे आज कोश्चन सॉल्फ करेंगे इस पर बेस्ट कोश्चन हैं तो चलिए मैं आपको दिखा दूँ यह एक सरसाइज जो है टेंडी यह ठीक है यह चेप्टर का नाम है लेनियर डिफरें को शौ्ट नहीं देखी तो देख सकते हैं वीडियो का लिंग जो है हम इस वीडियो के डिस्क्रीफ्चन में क्या करेंगे दे देदेंगे वहाँ से आप क्या करेंगे देख सकते हैं बилकुल असानी है ठीक है तो यहां पर आपको यह कॉश्चन है चली मैं इस question को solve करते हैं देख लिए question इस टाइप से चली question number हम इसका one को solve करते हैं वन हमारे पास इस तरीके से हैं आपको यहां पर auxiliary equation निकालना है कैसे निकालेंगे मुझे यह बताइए नुर्मल है इसको d2y बट आप में dx square लिखा हुआ है तो आप इसको का करिएगा इसको d d square y common लिकाटा देजिए d square plus one into y बराबर से एक साइसे लिख लिए तो चली को मुश्किल नहीं है और यहां फिर auxiliary के लिए m square plus one बराबर zero कर देंगे तो m का मान प्लस मान ऐसा होटा alpha का मान जीरो बीटा का मान वन इससे हमने पराप्त कर लिया विल्कुल आसानी से पराप्त किया अब यहां से आपको देखिए cf किसकी बात कर रहे आपर cf की बात कर रहे देखे जीरो इन्टो इका पावर यह एका पावर जीरो इन्टो एकस अल्फा का मान जीरो तो इस तरीके सा आपने निकाल लिया cf यह पुरानी बाते हैं अब नई बाते क्या है देखे आपको ले लेना है y बराबर यह था c1 पिलस c2 sin x आपको नया चीज लेना a cos x b sin x यह नया मा कर देंगे फिर लंबी कहानी है ठीक है और यहाँ पर आपको यह equation है चलिए मैं आपको दिखा दू यहाँ पर if a and b function of x यह क्या है x का ही function है इसका आप differentiation करिए देखिए कितना time differentiation करेंगे अच्छा है एक तो two time differentiation हो जाएगा और y का मान राइल देंगे चलिए मुश्किल नहीं है तो आपको a and b निकालना है मतलब a and b के लिए हमने का किया यह पहले तो differentiation किया one time देखिए इसका differentiation नोर्मल ह यू into b a को रहने देंगे cos का sign okay minus है तो कोई मुश्किल नहीं minus आप देखिए फिर cos को रहने देंगे a का da बटा dx वैसा ही b में काम कर देखिए आ तक ठीक है मुश्किल ले हो गया तक मुझे यकीन है आगे देखिए अगर da बटा dx into cos x plus sin x db बटा dx को 0 कर दे अपन क्या बोल नहीं समझ में है यह वाला पार्ट यह वाला पार्ट ले लेते हम 0 क्या ले लेते 0 और इसे equation 2 ले लिया क्योंकि future में यह काम आने वाला है यहां तक ठीक है अब देखिए क्या होता है d y बटा dx यह d y बटा dx बरावर माइनस a sin x b cos x यह कहां से आ गया भाई आपको समझ में ह देखा दूं कि यह क्या है आपका d y बटा dx बरावर में सोच यह पार्ट और यह पार्ट 0 हो चुका तो आपको क्या बचा बताहिए नो यह वाला पार्ट और यह वाला पार्ट मिलके 0 तो आपके पास यह वाला माइनस a sin x और प्लस का b cos x यह बचा बदलब d y बटा dx यह आपको एक और ने देजिए साइन का कॉस नोर्मल वहाला वही काम करना यह इंट भी लगाना आप देखें यहां से आपको क्या मिल जाएगा यहां से आपको जो मिल जागा यह d2 y बटा में dx स्कॉयर अगें डिफ्रेंट्रेशन कर लिया तो माइनस a cos x माइनस sin x d बटा dx यह चीज़ आही चुका है अब यहां से यह value जो है यह d2 y बटा dx स्कॉयर और y यह value जो हम equation first में put कर दें गीवेन equation जो दिया हुआ था गीवेन के बाद यह minus a cos x यह किस का मान होगा d2 y बटा dx यह वाला मान है हाँ और यहां पर आपको y y का मान भी a cos x b sin x बिल्कुल और यह बरावर का 6 x यहां से देखें यह वाला पार्ट यह वाला पार्ट दोनों cancel होगी आपके पास यह resultant आ चुका है यह equation 3 माल लिया equation 2 और 3 सम a और बी की प्राप्ति करेंगे यह और बीकी देख लेते क्या है equation 2 और 3 पहले 2 तो देखते हैं क्या यह 2 है और यह 3 और इसको जो ना हमें काट के हटा आना है इसलिए हमने का कर दिया equation 3 में कौस से गुना कर दिया normal आपको क्या की आपन गुना करके जोर दिया जिससे कि आपका यह वाला पाट यह वाला पाट केंशिए कौई एक चांठ जीजबा एक कल् packs है यह मृविए निकल चुका यह यह चीज जो काम किया यह पहले कर लेते हैं तो आपका C1 आता शरीफ आपको constant में changing होते हैं इसके लिए आपको को tension नहीं लेना चलिए अब यहाँ पर देखें यह आपको मैंने काम किया equation 2 में cos 6 से minus 3 sin x यह काम कर दिया गुना कर दिया तो आपके पास B वाला part cancel आपके पास यह चीज आ चुका है और आपके पास जो है यह चीज वन हो चुका दिया बराबर minus 10 x integrate कर दिया तो आपके पास आ चुका यह बराबर log cos 6 plus c2 ओके तो यहाँ पर आपको equation 1 में आप पूट कर देंगे इसको A और B जो है ना उसके जगह पर यह मान पूट कर दिया तो resultant क्या आया cos log cos 6 plus c2 cos 6 बुना करने के बाद यहाँ पर sin x से बुना करने के बाद यह क्या आ चुका आपका finally resultant आ चुका मतलब फाइनली आपका क्या चुका solution हो चुका equation first में put करने के बाद यादि constant में changing हो हो सकता यह आपको c1 के जगह पर c2 हो या फिर आपको यह c1 हो तो कोई दिक्कर नहीं लेना ठीक है constant में कोई मुश्किल नहीं है अब हमारे पास question number 2 है आपको इस तरीके से यह दिखता है इसका auxiliary यह equation पहले निकाल लेंगे जो हमारा निकल चुका है cf देखे c1 cause 6 c2 sin x अब इसको a में ले लेना किसमें लेना a में और यहाँ पर इसका यह चीज़ आपको बड़ा काम का है last में आप यही answer देगा a और b का मान निकालने के बाद और अब ही क्या करना इसमें differentiation करना किसके respect म with respect to the x okay d y बटा dx का मान देखिए कितना आ चुका a minus sin x plus cos x d a बटा dx plus b cos x sin x d b बटा dx मतलब normal साब को differentiation आप सुचे यह वाला part cos x d a बटा dx और यह वाला part 0 हो जाए तो 0 कर दीज़े और यहाँ पर मन में तो यह तो ले चुके ना 0 तो यह वाला part और यह वाला part बचा हुआ differentiation करेंगे तो minus a si cos x b sin x d a बटा dx यह चीज़ आ चुका है putting these value given equation किस equation given equation put कर देते हैं तो चलिए put करने के बाद क्या resultant मिलता है minus sin x d a बटा dx plus cos x d b बटा dx बराबर का cos x equation theory solving 2 और 3 को solve करते हैं 2 और 3 को solve करते हैं कर लेते हैं और 2 और 3 को solve करने का मतलब यह हो चुका 2 में sin x से गुना करना 3 में cos x से गुना करना और यहां पर आपको जो आज चुका क्या आज चुका करने के बाद minus x c plus 2 मतलब c2 अब इसे equation 1 में put कर दीजेगा तो देखिए क्या resultant आ जाता यहां से करने के बाद और यहां से आपको आज चुका जो c1 वाला उसे पहले लिख दिया गया जो c2 वाला उसे बाद में लिख दिया गया हो सकता इसके लिए put tension नहीं लेना है हमारे पास question number 3 है यह देखे यह हमारा क्या है इस तरीके से यहाँ से अपन auxiliary equation निकाल ले अब cf निकालेंगे e का power 0 into x और यह c1 cos 3x इस तरीके साब का आचुका बीटा के जागा पर 3 काम कर रहा है और यहां से आपको इसको ले लेना है आपको वाई में और यह आपको a b okay और इसका डिवाई बटा डिएक्स निकालने पर देखे न डिवाई बटा डिएक्स निकालने पर देखे न डिवाई बटा डिएक्स निकालने पर यह आ चुका हमने बोला यह और यह वाला पार जीरो के बरावर तो यह वाला पार डिवाई बटा डिएक्स बरावर यह सब्सक्रांड चुका एगन डिफेरेंचेशन यहुदा डिक्स कमाना चुका है एगन डिफेरेंचेश़न आप करेंगे किसका इस चीज neighbors पेडिया एक सटुब़न Niger भीपटि आपको तरिकोश्ञ mix तो सिसिंप तहुद आपको यहां पर पुट कर दीजीगा यहां पर y भी होगा देख लेते इक गिवेन एक्विशन कैसा दिखता है यह 9 y से गुना करना भी होगा और बराबर का से 3x है चलिए पुट करने के बाद कैसा रिजल्टेंट आता है ओके देख लेते हैं का पुट करने वाला था ना यह आपको यह पुट कर दीजेगा यह 9b sin 3x आ चुका है देखिए यह कैंसिल है जिसको कैंसिल था होना था वो तो कैंसिल होगा ही कोई मुश्किल नहीं है और यहां सा तो यहां से फिर एक काम कर लेना आपको घटा देंगे कोई में गुना करके इसमें साइन से तो यह आपको आ चुका है यहां पर भी 1 हो गाई 1 होने में कोई यह नहीं यह वाला पाट यह वाला पाट हो का दिए वाला पाट अधिक्वेशन फ़स्ट किसमें पूट किया एक वराबर आपको आचुका एक बटा 9 लॉग कॉस्ट थी एक्स पलेस यह तो रहेगा सी टू के साथ रहेगा यहां पर स 3 x से गुना कर दीजिए यहां पर साइन 3 x उससे गुना कर दीजिए गुना कर दीएक बाद आपको सी वन वाला जो से पहले सी टू वाला बाद में कोई मुश्किल नहीं हो सकता है इसके लिए आपको दिल पर नहीं लेना ओके चलिए कुशन नमबर चार है देखिए देखिए दी इसक्वार पिलस वन y प्लस 10 x चार जे यहां से आपको यहांपर 21 ऐसे पिलियरी एक्यृशन निकाल ले ज्यृशन म्तलब आपको यहाँ पर सी टू सी टू साइन एक्स हो चुका है कि आपको यह तो यह तो इक मैं ले लिए एक्वीशन आपको क्या करना एंड भी find कर लेना है मतलब A और B function of the X है मतलब इसी काय को दीकर नहीं है differentiation करना इसका with respect to the X डिवाई बटा दी एक्स यू इंटु भी इसमें यू इंटु भी इसमें अलग लगा इसलिए इतना बड़ा हो चुका है लिए छांक करते हैं आपको चछेए और संवे स्भी अगे इसका डाकर लाग लाए आफ सब्सक्राव मतलब डुबारा इसरा अपको इसमें भी इसमें इउन्टि भी इसमें योई ङका को आजाएगा आब यह मान ओके और आपको और जो मान यह सब पुट कर देना आपको एक्विशन वन में यह चलिए इसमें आपको पुट करना ना तो इसको डीटु वाइबटर डीएक्स स्क्वाइर लिग दिया गया वाई से गुना करने के बाद यह वाई का मान पुट कर दिया गया और यह डी लिजे कैसा यह equation 2 है आपका और यह equation आपका 3 है आप 2 में sin से गुना करिए और 3 में cos से उल्टा कर दीजेगा ना तो उसमें भी दिक्कत नहीं है यह देखे मैंने गुना करके आपको जोर दिया तो देखे यह वाला पाट यह वाला पाट cancel और यह यह आपको 1 बन जागा sin square x plus cos x square x db but dx common लेने के बाद आपको db but dx परावर आपको आ चुका है यह minus 10x था आपको तोड़ दिया गया sin but cos normal चीज़े db कमान minus 10x integrate कर देंगे तो b कमान आपको cos x plus c1 आ चुका है आप देखे यहाँ पर आपको b कमान आ चुका है यहादि आप opposite करते से गुना करके काम करते तो आपको यहाँ पर c1 मतला आपको एक आमान निकलता एक आमान निकलता उसके लिए c1 होता कोई दिक्कत नहीं इसको तोड़ना पड़ेगा मतलब दोनों को अलग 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 करेंगे भाई इसको पहले इसको यह यह दोनों में इंटिगेशन अलग अलग होगा यह वला और मैंकुछ का आपको साइन तो इसतरी के साबको आचुका आप इसको जो है पुटिंग करना एक्विशन ब्रस्ट में देखें मैंने पुट कर दिया यह優ी कामान यह लो और पूट कर दिया गया अब इसको नोर्मल गुना कर दिया गया गुना कर सकते हैं नहां अब यह दोनों पार्ट यह वरा पार्ट अगर फंक्शन अब दी एक्स हो जाए तो डिफ्रेंशेशन करेंगे वित रेस्पेक्ट टू दी एक्स चलिए कर दीजे डिवाई बटा डेक्स निकाल यह माइनस का टूए साइन एक्स टू एक्स और यह कॉस्ट टू एक्स यह अगर आपको यह चीज यह वाला पार्ट यह तो कर लिजे तो आपके पास आचुका यह देखिए दू-दूनी चार हो जागा है क्योंकि टू-एक्स के साथ काम कर रहें एंगल भी गुना होता है मालमें एंगल भी गुना में आ जाता है तो यह आ चुका है आपको इसका डवल डिफ्रेंशेशन में आपको यह आ चुक खुँए इस दोनोगो चुका है मतुला है जो से दोन स्का खुण रहा लीजेए है तो यहाँ से क्या आपको आपको तो मिलता देकी न यह पार्ट कैंसिल यहां थे बटा डीक्स कॉमन लेने के बाद यह भी वन मतलब डीवी बटा डीक्स कमान आचुका आपको डीक्स से दर भेज़ दीजे इंट्रीगेट कर दीजे मतलब आपको आचुका बी कमान माइनस कॉस टूएक्स पिलस का सिय युँए यहाँ पर आपको यह भाला पाट केंसिल होगा यह दोने में डी जवटा डीक्स कॉमन लेजिए तो डीवटा डीक्स कमान आपको ओ चुका माइनस तू टैन टूएक्स साइन टूएक्स यहाँ से आपको देखे, आपको यहाँ से क्या करना है, यह d a command आ चुका है, आपको, यह sin square है, 1 minus कौस से square लिग देंगे, आपको दोनों का अलग-अलग separate कर दीजे, यहाँ पर d a command आपको यह हुचुका है, integrate करना on both sides, तो a command आपको minus 2, 1y2 log 6x, plus 10x, 2 into sin2x, 2 plus c2, a command आपको य value equation first अब इसे का कर दिया गया अब equation first में हम लोग क्या करते है इसको put कर देते किसमे Common Fust में वह सबस्ति क्या प्रक्षार्ट में एक पूट कर देता हूं तो यह पूट करेंगे । फन्स में यह आपको हो 5 ते जवाब का solve हो चुका है question number 6 789 वो सब हम लोग next वीडियो में solve करेंगे